यह बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है अगर आप देख रहे हैं और आप लोगों के इंवेस्टर इंवेस्ट करने तो आपको इसी समझना होगा कि अगर प्रमोटर्स होल्डिंग बहुत ज्यादा है तो इससे यह समझ मेरा कि कंपनी बहुत स्ट्रॉंग है क्योंकि 70% अगर हो सकता है अगर प्रमोटर्स होल्डिंग कम है अमाल निचे रिटेलर्स का होल्डिंग बहुत ज्यादा है तो उस सेर में क्या होगा कभी भी मार्केट अचानक सुपर जागा कभी अचानक से नीचे की तरफ भी लेगा रिटेलर्स का कुई वरुसा नहीं यह आज खड़े और आज ही बेच भी दे ऐसा देखने को मिलेगा तो जब भी आप इन्वेस्ट करें तो उस जगहां पर देखिए कि प्रमोटर्स वर्डिंग कितना है अगर प्रमोटर्स वर्डिंग ज्यादा है तो आपका पैसा सिक्योर है वालिटिलिटी मार्केट में बहुत कम रहेगा क्लियर है तो यह पार्ट थोड़ा द्यान दिजएगा और एक चीज आपका जो ओवरल व्यू में आप यह मार्केट कैपिटल देख रहे हैं ना मार्केट कैपिटल यहां पर यह जितना ज्यादा होगा उस स्टॉक में मैनुप्लेस अतना ही कम होगा अगर समझें चार सो पान सो करोड़ का कम पनी है उस कमपनी को आप देखें कभी भी उसमें अपर सर्क्राइड लग जा रहा है कभी भी लोवर सेर्कित लिग जा रहा ह क्या एक से दू दिन के उनका पैसा कटम हो जाए तो यह सब स्टॉक में जिसका मार्केट कैपिटल बहुत बड़ा होता है जिसमें मैनुपलेशन नहीं हो पाता जाए क्लियर है जब अगर लॉंग टर्म में पैसा इन्वेस्ट करें तो यह सब बात का तुरा द्यान रखेंग